Welcome back to our YouTube channel Tech Guide Wasim. तो आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप Indian Army Agniveer के लिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे करोगे। इस वीडियो में आपको step by step full process दिखाएंगे कि आप Agniveer 2024 रैली के लिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे करोगे। तो बात की जाए इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, जैसे कि आपकी जो एज है वो 1 अक्टूबर 2003 से लेके 1 अप्रैल 2007 तक होनी चाहिए। ये जो नोटिफिकेशन एआरओ श्रीनगर का है, यानी जो हर एक एआरओ की जो एज रखी गई है वो अलग रखी गई है। आपको अपने एआरओ के हिसाब से अपनी नोटिफिकेशन चेक करनी है कि आप उसके लिए एलिजिबल हो या नहीं। तो इसकी जो बात की जाए रजिस्ट्रेशन की, आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो 13 फरवरी को स्टार्ट होगी है और इसका जो लास्ट डेट है वो 22 मार्च 2024 को है। तो बात की जाए पहले इसका जो है एग्ज़ाम होगा जो कि ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड यानी सीबीटी होता है। उसके बाद आपका रिक्रूटमेंट रैली होता है जिसमें आपका फिजिकल और मेडिकल होता है, जो एग्ज़ाम पास करेगा। तो बात की जाए इसकी एज की, इसमें जो आपकी एज है 1 अक्टूबर 2003 से लेके 1 अप्रैल 2007 तक अप्लाई कर सकते हो। इसके बीच में जिसकी भी एज आ रही है Agniveer जनरल ड्यूटी के लिए वो अप्लाई कर सकता है। जैसे कि UT of Jammu and Kashmir के लिए एक सौ तिरसठ हाइट सेंटीमीटर हाइट है और हर एक एआरओ की जो है वो अपनी अपनी स्टेट की जो हाइट होती है वो अलग होती है। बात की जाए यहाँ पे मिनिमम वेट की, वो आपके हाइट के हिसाब से होगा। चेस्ट जो है आपकी 77 होनी चाहिए और आप जब एक्सपेंड करोगे तो 5 सेंटीमीटर आपकी जो चेस्ट है वो एक्सपेंड होनी चाहिए। तो इसमें बात की जाए क्लास टेंथ यानी Agniveer जनरल ड्यूटी के लिए आपको 45% मार्क्स होने चाहिए और आपके हर एक सब्जेक्ट में जो है ईच सब्जेक्ट में 33 यानी डी ग्रेड पास होना चाहिए और आपकी टोटल जो परसेंटेज है Agniveer gd के लिए वो 45% है। अगर आपके पास एक वैलिड एलएमवी सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ से ड्राइवर के लिए प्रेफरेंस अपना अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद बात की जाए दूसरा जो ट्रेड इसमें है वो Agniveer टेक्निकल है। Agniveer टेक्निकल में भी एज जो है आपकी 1 अक्टूबर 2003 से लेके 1 अप्रैल 2007 तक रहेगी। इसमें आपका जो है 10+2 इंटरमीडिएट पास होना चाहिए जो कि science subject with physics, chemistry और मैथ में आपका, और इंग्लिश लेके आपका 50% मार्क्स एग्रीगेट होना चाहिए और 40% जो है वो आपके ईच सब्जेक्ट जो है वो पास होने चाहिए। उसके बाद इसमें एक और ट्रेड आता है जो कि Agniveer ट्रेड्समैन टेंथ पास आता है। इसमें भी आपकी जो एज है वो बिल्कुल सेम है। आपका जो क्लास टेंथ जो है वो सिंपल पास होना चाहिए, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो और इसके लिए आपको कोई परसेंटेज की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप अगर सिंपल पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद Agniveer ट्रेड्समैन एट्थ पास, इसमें भी आपकी जो हाइट है वो सेम एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर रखी गई है। इसमें आपका जो क्लास एट्थ है वो सिंपल पास होना चाहिए, आप Agniveer tradesman eighth pass apply कर सकते हैं। उसके बाद जो Agniveer क्लर्क हुआ करता था उसका जो है वो रिनेम हो गया, जैसे कि Agniveer office assistant store keeper technical. इसकी जो क्वालिफिकेशन की बात की जाए टेन प्लस टू आपकी क्वालिफिकेशन रहेगी। मिनिमम आपका कम से कम सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और मिनिमम आपके ईच सब्जेक्ट में जो है वो पचास परसेंट स्कोर होना चाहिए और इंग्लिश में भी आपका फिफ्टी होना चाहिए। अगर नहीं होगा तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो। तो अब मैं आपको ले चलता हूँ ज्वाइन इंडियन आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पे। आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन, पीसी या कंप्यूटर के ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा ज्वाइन इंडियन आर्मी। तो उसके बाद आपके सामने ज्वाइन इंडियन आर्मी का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा, आपको ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आ रहा है अग्निपथ का, आपको इस पर क्लिक करना है। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो ज्वाइन इंडियन आर्मी की साइट पे, यानी आपने पहले रजिस्ट्रेशन नहीं किया, अपना फॉर्म फिल नहीं किया है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आ रहा है यूज़र रजिस्ट्रेशन का, आपको इस पर क्लिक करना है। अगर आपने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन की है, लॉगिन और अप्लाई ऑनलाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। पहले आप मैं आपको यहाँ पे यूज़र रजिस्ट्रेशन दिखाता हूँ कि आप अपनी रजिस्ट्रेशन कैसे करोगे। उसके बाद यहाँ से आपको कुछ इंस्ट्रक्शन दी गई है कि आप ऑनलाइन फॉर्म फिल करते टाइम क्या क्या आपके पास होना चाहिए। आपको अपना फॉर्म जो है वो केयरफुली फिल करना है, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट जो है वो जल्दबाजी में अपना फॉर्म फिल कर देते हो, बाद में जो है वो आपकी प्रॉब्लम आ सकती है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको रजिस्टर विद आधार सेलेक्ट करना होगा। आपके आधार के साथ मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, क्योंकि आपका जो आधार है वो फैच होता है डिजी लॉकर से और आपकी जो डिटेल है वो एग्जैक्ट मैच होनी चाहिए विद मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट के साथ। उसके बाद confirm to fetch from DigiLocker वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। कभी कभी यहाँ समथिंग वेंट रॉन्ग कहता है, क्योंकि साइट में कभी कभी आ, जो है वो ग्लिच रहता है, प्रॉब्लम रहती है। तो यहाँ पे आपको फिर से वापस आना है, लॉगिन एंड अप्लाई ऑनलाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर से यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है रजिस्ट्रेशन का, आपको इस पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पे फिर से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपका जो सिग्नेचर साइज़ है वो पाँच से लेके दस के बी का रहने वाला है और आपका जो लेटेस्ट फोटो साइज़ है वो पाँच से लेके बीस के बी तक रहेगा। आपके पास एक एक्टिव ईमेल आईडी होनी चाहिए, मार्कशीट होनी चाहिए क्वालिफाइंग कोर्सेज की, आपके पास आधार लिंकेड मोबाइल नंबर होना चाहिए जहां से आपका ओटीपी आके आपका जो डिजी लॉकर से है डॉक्यूमेंट फैच हो पाएगा। उसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको अपना आधार नंबर फिल करना है। उसके बाद
उसके बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। लॉगिन होने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको जैसे देख सकते हो यहाँ पे Agniveer general duty all arms का ऑप्शन आ गया है, तो आपको यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है। इसकी जो एज है साढ़े सतारह से लेके तेईस तक रहने वाली है। आपको क्लास टेंथ में कम से कम फोर्टी फाइव मार्क्स जो है वो मिनिमम रहेंगे और ईच सब्जेक्ट जो है थर्टी थ्री परसेंट। उसके बाद आप यहाँ से Agniveer टेक्निकल के लिए भी अप्लाई कर सकते हो, Agniveer क्लर्क और Agniveer ट्रेड्समैन। जो भी आपका ट्रेड होगा तो आपको उसी ट्रेड के आगे यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है। जैसे कि मुझे जनरल ड्यूटी के लिए अप्लाई करना है तो आप मुझे यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपकी सारी डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगी। सारे डिटेल्स आने के बाद आपको यहाँ पे अपना रिलीजन सेलेक्ट करना है, जो भी आपका होगा, बुद्धिज्म, क्रिश्चियन, हिंदू, इस्लाम, जो भी होगा आपका रिलीजन, तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना। रिलीजन सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी क्लास सेलेक्ट करनी है। क्लास सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना फ़ोटो सेलेक्ट करना है। आपका जो फ़ोटो साइज़ है वो पाँच के बी से बीस के बी तक रहने वाला। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी सिग्नेचर सेलेक्ट कर देनी है और आपका जो सिग्नेचर साइज़ है वो पाँच के बी से दस के बी रहने वाला। फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे हाउस नंबर फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एड्रेस फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको विलेज अपना फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सिटी टाउन फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ब्लॉक लोकलिटी फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे पिन कोड और यहाँ पे पुलिस स्टेशन और पोस्ट ऑफिस और टेलीग्राम ऑफिस। उसके बाद अगर आपका करस्पॉन्डेंस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पे same as a permanent address पे क्लिक टिक करना होगा। सारे डिटेल्स फिल करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपको अपनी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी है। उसके बाद अगर आपके पास कोई ड्राइविंग लाइसेंस है तो आपको यस करना है, अगर नहीं है तो आपको नो कर देना है। उसके बाद आपको फिर से नीचे आ जाना है, फिर से सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी क्वालिफिकेशन डिटेल सेलेक्ट करनी है। यहाँ पे आपको अपना यूनिवर्सिटी बोर्ड सेलेक्ट करना है, ईयर ऑफ पासिंग, उसके बाद रोल नंबर और सर्टिफिकेट नंबर सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ऐड पे क्लिक करना है। ऐड पे क्लिक करने के बाद आपका जो रिकॉर्ड है वो सक्सेसफुली सेव हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अपने आपको सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं, जो भी आपका पहला सब्जेक्ट होगा। उसके बाद उसमें आपको ऑब्टेन मार्क्स आपने सेलेक्ट करने हैं। उसके बाद आपने आउट ऑफ मार्क्स सेलेक्ट करने हैं, आपने हंड्रेड में कितने मार्क्स लिए हैं। तो उसके बाद दोनों चीज़ें सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ऐड अ न्यू रो पे क्लिक करना है। ऐड अ न्यू रो पे क्लिक करने के बाद आपका जो पहला रिकॉर्ड है वो सेव हो जाएगा। उसके बाद आपको फिर से अपना दूसरा सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, जो भी आपका सब्जेक्ट होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने जो सारे सब्जेक्ट है वो वन बाय वन आपको सिलेक्ट कर देने हैं। वन बाय वन सेलेक्ट करने के बाद आपको अपने सारे सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको दिखाएगा your current application Agniveer general duty for R arms. तो आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपका जो फॉर्म है वो पूरा शो हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी डिटेल्स चेक करनी है। डिटेल चेक करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको दिखाएगा are you sure to submit.